हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, नौवें महीने में आपको क्या-क्या करने चाहिए, नौवें महीने की ज़रूरी ख़ास जो बातें होती है जो वो मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो आपका नौवां महीना लग चुका है, थर्ड ट्राइमेस्टर में आ गई हैं, थर्ड ट्राइमेस्टर का लास्ट जो है मंथ आ गया है, तो आपको कुछ बातों का ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात की जब नौवां मंथ लग जाता है तब आपको अपना डिलीवरी बैग तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि 9 मंथ में डिलीवरी कभी भी हो सकती है। जो डॉक्टर एक्सपेक्टेड डेट, डेट देती है ना, उस पर नहीं होता है। जो ड्यू डेट आपको डॉक्टर दी हैं उस पर डिलीवरी आपकी कभी नहीं होती है। कोई कोई महिलाओं की होती है, कितनी महिलाओं को नहीं होती है। 80-90% महिलाओं को तो बिल्कुल भी नहीं होती है, या तो आगे होगा या तो पीछे होगा, लेकिन ड्यू डेट पे नहीं होगा। तो आप डिलीवरी कभी भी हो सकती है। माँ के लिए ज़रूरी सामान और शिशु के लिए ज़रूरी सामान, ये इस जो बैग होती है डिलीवरी बैग जो तैयार आप करेंगी उसमें सारा सामान, इस पे मैंने वीडियो भी बनाया है, उसको आप जाकर चेकआउट करिए। उसमें सारा सामान आपका होना चाहिए माँ और शिशु के लिए। इसके बाद अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी किसी तरह, किसी भी तरह का कॉम्प्लिकेशन रहा है तो आपको समय-समय पे, हफ्ते-हफ्ते या फिर 10-10 दिन पे जाके अपना चेकअप कराना चाहिए, ब्लड का चेकअप। इसके बाद बीपी का चेकअप ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि आपका बीपी अगर फ्लक्चुअल हुआ तो आपको normal delivery होने में काफ़ी समस्या आ सकती है। तो अगर इसके बाद आप अल्ट्रासाउंड आपको डॉक्टर एक ठो बताएगा करने के लिए, तो उसे भी आप कराएँ, क्योंकि अगर आप लास्ट में अल्ट्रासाउंड करवाती हैं, सोनोग्राफी करवाती हैं, तो उसमें ये सारी बातें क्लियर हो जाती है कि आपकी डिलीवरी कैसे होगी, नॉर्मल होगी, सीजर होगी या फिर कैसे होगी, या फिर आपके शिशु की विकास हुई है कि नहीं हुई है, या फिर जो जो समस्याएँ आपके साथ है वो आपको सोनोग्राफी में पता चल जाएगा। और आपका जो बीपी है वो फ्लक्चुअल नहीं होना चाहिए, बीपी को मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है 9 मंथ में। इसके बाद 9 मंथ में आपको सबसे एक महत्वपूर्ण काम करना है कि 9 मंथ में अपने शिशु के मूवमेंट पे बहुत ज़्यादा गौर करना है। क्यों गौर करना है? क्योंकि इस समय शिशु की मूवमेंट कम हो जाती है, बहुत ज़्यादा शिशु को घूमने का जगह नहीं मिलता है। शिशु आपके पेल्विस एरिया में अपना सर जो है एंटर कर चुका है, तो वो केवल हाथ और पैर हिला हिला सकता है, पूरा गोल गोल नहीं घूम सकता। तो उसके मूवमेंट पे आपको बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। जो ही उसका मूवमेंट रुके, इस पे भी मैंने वीडियो बनाया है, उसको आप जाके देखिए कि जब बेबी का मूवमेंट कम हलचल होता है तो क्या-क्या करना चाहिए। तो जो ही बेबी का मूवमेंट रुके, आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटी करना है, जिससे कि तुरंत आपको पता चल जाएगा कि आपके शिशु का मूवमेंट क्यों रुका है।
इसके बाद अगर आपने कुछ एक्सरसाइज वगैरह नहीं किया है तो अब से करना शुरू कर दीजिए और वॉक करना शुरू कर दीजिए। देखिए इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा आलस होता है, डिस्कम्फर्ट बहुत होता है इस मंथ में, लेकिन फिर भी आपको मुस्कुराना है, अंदर से हैप्पी रहना है, बाहर से दिखाने के लिए नहीं, अंदर से आपको हैप्पी रहना है, आपको खुश रहना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको वॉक करना है। अगर स्ट्रेस लेंगी तो normal delivery की प्रोसेस आपकी रुक जाएगी, तो आपको हैप्पी रहना है, आपको डेली गर्म तासीर की चीज़ों को खाना है और आपको बहुत अच्छा डाइट लेना है। इस समय इस समय क्या होता है, शिशु के जो माइंड का विकास होता है, दिमागी विकास बहुत तेज़ होता रहता है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसके बाद इस इस नाइन मंथ में आपको फॉल्स लेबर पेन बहुत परेशान करेंगे। अभी यहाँ दर्द हो रहा है, आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर थोड़ा सा मेडिसिन देके आपको घर पे वापस भेज देगा। तो इसको, इस चीज़ को भी आपको समझिए कि ये फॉल्स लेबर पेन है या फिर रियल लेबर पेन है। तो आपको फॉल्स लेबर पेन बहुत आएंगे, लेकिन आपको परेशान नहीं होना है। इस मंथ आपके जॉइंट्स में पेन भी होने लगेंगे, क्योंकि इस मंथ आपको जो हार्मोन है वो आपके जॉइंट्स को थोड़ा सा लचीला करने लगता है, जिससे कि आपका शिशु का जन्म अच्छे से हो। इसी वजह से आपका जो है जॉइंट्स लचीला होने लगता है और उसमें थोड़ा सा गैप आने लगता है। तो इससे भी आपको घबराना नहीं है। घबराना आपको तब है जब आपका शिशु का मूवमेंट रुक जाता है, तब आपको घबराना है। आपको तुरंत भाग के हॉस्पिटल जाना चाहिए कि आखिर क्या वजह है कि मेरे शिशु का मूवमेंट रुक गया है। इसमें कई सारे कारण होते हैं, जैसे कि अगर आपके शिशु के गले में गर्भनाल लिपट गया है, आपका शिशु आड़ा तिरछा उल्टा है, या फिर आपका शिशु आपके गर्भ में ही पोटी कर दिया है और वो गंदा पानी पी लिया है, इस ये सारे कारण से आपका शिशु का मूवमेंट कम हो सकता है। तो आपको घर पे रह के लेबर का इंतज़ार नहीं करना है। जब मूवमेंट ना समझ में आए तो इस पे मैंने डेडिकेटेड वीडियो डाला है, उसको चेक करिए, उसको समझिए, और मूवमेंट नहीं समझ में आ रही है तो आपको दौड़ के भाग के हॉस्पिटल जाना है, घर पे नहीं रहना है। ये एक खतरे की घंटी है। I hope कि आपको सारी बातें समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.